हेलो अड़ोवन वेगंबक टुब वाल बंदस हो गईस आज की वीडियो उन लोगों के लिए है जो रोस डेली कस्टम रोम चेंज करते हैं और अपना डेटा जो है वो बैक अप करकर रिस्टोर करकर ठक चुके हैं तो गईस यह आपके लिए बहुत ही खास वीडियो ने वाल जाता है और गईस कुछ अप्स तो यासी होती है कि वाट्शाप टैलेग्राम जो OTP मांगती है और OTP एक दिन में कुछ लिमिट होती है उतनी ही बार आपको OTP मिलता है उसके बाद लिमिट खता हो जाती है आपको एक दिन का इंतिदार करना पड़ता है तो काफी टाइम व आपको मजश के थूरू दे देनी है मजश के इंस्टाल होना कमपल सरी गाई जरूट एकसर होना कमपल सरी है तो यह देखी मैंने यूजज यूजज एकसर की परमिशन इसे दे दिया अब मैं क्या करूँ गए बगले से बैकप बटन पर क्लिक करूँगा और यहां से सारी आपस जो मैं बैकप करना चाहता हूँ उन पर क्लिक करूँगा आप देख सकते हैं अपका सेक्शन लागे डीटा का सेक्शन लागे तो अभी यह सारी अपस सेलेक्टिद है तो मैं सिर्फ अपनी सेलेक्टिद अपस ही बैकप करूँगा जैसकि मैं यहां पर सेर्च करता Instagram app और उसका data भी मुझे यहां पर backup करना है with permissions ठीक है और मैं क्या backup करना चाहूंगा Facebook light क्योंकि मैं login नहीं करना चाहता बार-बार install करके ठीक है यह दोनों apps होगी और मैं चाहूंगा कि PUBG तो PUBG दरूर नहीं है PUBG हम install कर सकते हैं इसका data मैं अनलग से backup कर रखाए Telegram X login नहीं चाहता इसलिए Telegram X का backup प्लस WhatsApp इसका data plus permission प्लस application ठीक है तो यहां पर मैंने selected app आप सेलेक्ट कर लिए प्लस data प्लस permission ठीक है आपको अपनी मन चाहिए आप सेलेक्ट कर लेने फिर नेक्स बेटन पर क्लिक करना है अगर आप चाहूँ तो context पर क्लिक कर सकते हो contact का backup मैं कहूंगा कि मत करूँ कि आप Google से login करते हो तो automatically आपके context restore होई जाते है पर अगर फिर भी चाहते हो तो कर सकते हो और call logs मैं यहां पर चाहूँगा कि restore हो जाए और keyboard की settings default keyboard iam e settings ठीक है ठीक है तो इसे कर देख लोज अब इस backup पर कर देते हैं start यहां पर आप नेम रख सकते हैं आपने backup कुछ भी कैस मैं चाहूँगा कि आप यहां पर यहां पर backup जो है complete होगा finished no errors ठीक है अब हम इसे कर देंगे close चलो इसे कर देते close गाइस अब हम चलते है directory में जहां पर इसका backup create होगा होगा तो हम चलते file manager में और जहां पर folder रहे जाएगा migrate यहां रहा backup जो हमने बनाए 299 को चैंबी आपर backup create होगा है तो ओके तो यहां backup हमारा create होगा है अब मैं क्या करूँगा गाइस कि इस backup को मैं move कर दूँगा मेरी otg pen drive में क्योंकि मैं नहीं चाहता कि अगर internal format करने की condition आए तो मेरे जो data हो भी format हो जाए तो मैं इसको backup कर दूँग में तो गाइस ही देखो मेरे data जो है आपर backup हो चुका है अब मैं पंट्रेव इर्चक्ट कर देता हूं तो यह मैंने निकाल दी pen drive हमारे data मैं में पंट्राइब मूफ कर दिया तो अब हम क्या करेंगे गई अब हमें simply क्या करना है अगर हम कस्वेश कर रहे हैं सबसे पहले पासवर्ड यहां से हम अटाइए ठीक है हमारी करेंट रोम से पासवर्ड रहतेंगे टाकि encryption का कोई issue नहीं आए तो यहां पर मैं प्लस जो पासवर्ड में लगा रख रहा है है प। छेड़ आपको क्या करना आब जैसके अपनी पर मैंने मेरी रूम जोब कर लिया मैंने दूसरी रूम इंस्टॉल कर लिया तो गयस यहां पर हमैं क्या करना है अब रेबूट करना जरूरी है ता कि हमारी ऑप करा लिए उसका रिच्टे अच्छे हैं सके इसलिए एक बार आप जो है रिबूट कर लो सिस्टम में आपकी नई रोम पर आप रिबूट कर लो तो गैस जी देखो यह मेरी नई वाली रोम जो मैं इस्टाल होगी और हम बूट कर चुके है यहाप सबसे पहले आपको जो सेल्ट अब है गाइज वो कंप्लीट कर दो इसलिए पर स्केप कर दो जो चाहों कर दो तो गैसी देखो मेरा सेल्ट अब हो चुका है अब मैं आपको दिखा देता हूं कि यहाँ पर कोई भी अप इंस्टाल नहीं है सिर्फ मजस्ट के आप इस्टाल किया था तो ठीक है यहाँ पर कोई जो मैंने वाट्टाइप वाग देखो यह इंस्टालिंग होगी हमें ओपन करके दिखा देता हूं एक बार आपको दिखा दो कि क्या से करना है रिस्टोर तो हम क्या करेंगे कि यहाँ पर पहले दिखेंगी मजस्ट इंस्टॉर्ड है या नहीं तो दाइस यह देखो यहाँ पर मर्देश्ट जो हैं अब हम जाएंगे माईगरी टाप में दो बारा तो हम यहाँ पर क्लिक करेंगे कि हाउट विस्टोर बैक अप पे तो इस पर क्लिक करते हैं तो कैसे ओकर रिस्टोर बैक अप देख लेते हैं ठीक है नेक्स करते हैं पहला हमने नई रोम फ्लैश की उसके बाद क्या करना दो जो ज़ weakest हम दो बारा रिबूट कर लीते रिकावरी में तो यहां से में रिबूट कर लोगा रिकावरी में डिया कि कवरी में ठीक है अए निर्फ दो डढ़ा हमारा फोन हो चुका है बूर्ट हमारी कस्टम रोम पर इसे करते हैं अनलॉक और आप देखोगे आप यहां पर एक नई आप आपको देखेगी माइगरेट की तो यह देखिए सेकेंड वाली माइगरेट की आप इस पर क्लिक करोगे तो क्या होगा रिस्टोर ऑल एप्सेंट है का आपको दे suppressed करदे ना है और इसके बाद आपको ग्राइट करनी है इसको रूल पर मिशन या नी मजस की पर मिशन तो ने कर दी grant इसको सारी permission यह जो भी आपसे मागे वह आप इसको देते रहो okay करो यहां पर भी okay कर दो और यहां पर permission सारी grant कर दो अब restoring process जो है बस्तार्ट हो गई है यह देखिए guys हमारी restore process जो है यहां पर start होगी अब Instagram जो रिस्टोर हो रहा है उसकी application install होगी automatically उसका data restore होगा ऐसा ही दीर दीर हमने जितने भी applications का backup बनाया था तो सारी apps जो धीर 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 रिस्टोर हो जाएंगी जितनी आप सब select करोगे उतना time आपको restore और backup में लग जाएगा तो यहां पर मेरी Facebook और WhatsApp भी हो गई है guys तो धीर धीर है यहां पर जितना भी आपने डेटा बैकप किया था वह सब restore हो जाएगा देखो गया है 32 seconds लेगे मुझे आप आप क्या करो आप चाहो तो यह जो एप है यह टेलीग्राम भी आ गया है और messages भी आना शुरू हो गया नए वाले message यह देखी गई तो कुछी सरी कैसे हम कर सकते है data का backup और restore application के साथ और migrate के सुरू मैं आपको facebook भी दिखा देता हूं तो यह देखी गई जो है आपको login वगेरा जो नया data आप create करते वह आपको नहीं करना पड़ेगा simply सिफ flash कर लो यह migrate वाली जिप और migrate आपके लिए